लोकतंत्र बनता है लोक से। लोक यानी कि लोग अगर भीड़ में तब्दील हो जाएं तो वह बन जाता है भीड़ तंत्र। ध्रुवीकरण, पोलराइजेशन कितना खतरनाक हो सकता है, ये सब हमने दो दिन पहले अमेरिका की घटना से देखा है। अमेरिका में साल उन्नीस सौ अड़सठ यानी कि 1968 में जब पुलिस ने वियतनाम युद्ध का विरोध कर रहे प्रदर्शनकारियों को पीटा था, उनको प्रताड़ित किया था, तब वहां एक नारा बुलंद हुआ था, तब वहां एक नारे का जन्म हुआ था, the whole world is watching, यानी कि पूरी दुनिया देख रही है। यह नारा आज 2021 में की शुरुआत में ही यह नारा वापस जिंदा हो गया है, वापस जी उठा है, जीवंत हो उठा है। इसका कारण कुछ भी रहा हो या उल्टा रहा हो, इस समय पब्लिक पुलिस को पीट रही थी, प्रताड़ित कर रही थी। नमस्कार दोस्तों, एक गलत शख्स आता है और सत्ता अपने हाथों में लेता है और पूरी दुनिया के साथ अमेरिका के रिश्ते खराब कर लेता है। यही नहीं, सत्ता जाना, सत्ता जाता हुआ देखकर तानाशाही आचरण की तरह लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई सरकार को सत्ता पर काबिज होने से अपने समर्थकों के साथ रोकता है। मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का नारा देकर सत्ता में आए वे दोबारा सत्ता का लालच रखते हुए, दोबारा सत्ता की लालसा रखते हुए जो उन्होंने किया वह सारी दुनिया ने देखा। ट्रंप समर्थकों ने वॉशिंगटन स्थित कैपिटल हिल यानी अमेरिका के संसद भवन में घुसकर जो उत्पात मचाया वह हम सब ने देखा। बातें उसके लिए ही होती हैं, बातें उसके लिए ही ज़्यादा बनती हैं जो दूसरों को बात बनाता है या दूसरों को ज़्यादा सिखाता है। दुनिया भर में लोकतंत्र का झंडा बुलंद करने वाला, लोकतंत्र का ध्वजवाहक बनने के लिए उतावला देश अमेरिका में ऐसा होता देखकर पूरी दुनिया हैरान है और पूरी दुनिया ने इस घृणापूर्ण कृत्य की निंदा की। वहीं चाइना और वह ईरान जैसे देश जिनको अमेरिका किसी ना किसी किसी ना किसी वजह से तनाव में ही रखता था, उन्हें इस घटना के बाद अमेरिका पर सवाल उठाने का मौका मिल गया है और वो इससे कहीं पीछे भी नहीं हटे हैं। बात तो सोचने भी है, क्योंकि जिस देश के साइंटिस्ट, जिस देश के वैज्ञानिक अपने देश में बैठकर दूसरे देश के किसी भी व्यक्ति के हाथ में बंधी घड़ी का समय बता सकते हो, तो वो क्या ऐसी होने वाली अप्रिय घटना का आभास नहीं कर पाए? हालांकि घटना के बाद सोशल नेटवर्किंग साइट्स ने प्रेसिडेंट ट्रंप के अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया, जिससे वह भीड़ को सोशल नेटवर्किंग के माध्यम से उत्तेजित करने में नाकाम रहे। उसके बाद चौतरफा बेइज्जती वह अपनी ही पार्टी में विरोध के सुर जब उग्र हुए तो सत्ता के सुगम स्थानांतरण के लिए डेमोक्रेटिक राष्ट्र के हिटलर शाही राष्ट्रपति तैयार हो गए। भारतीय प्रधानमंत्री ने भी घटना की कड़ी निंदा की और सत्ता के शांति से और सुगम तरीके से स्थानांतरण की पैरवी की, यानी ट्रांसफर ऑफ पावर इजीली हो जाए, पीसफुली हो जाए।
हम भारतीयों के लिए एक झटका तब लगा जब सोशल मीडिया पर चल रही कैपिटल हिल राइट्स की वीडियोस में हमारे देश का झंडा दिखा। सबने एक ही सवाल किया और एक ही सवाल सबके मन में आया कि दूसरे देश के राजनीतिक अस्थिरता के लिए हो रहे विरोध प्रदर्शन में यह व्यक्ति कौन है जो भारतीय झंडा लेकर घूम रहा है। यह शख्स थे माननीय विंसेंट जेवियर, जो कोची से साल उन्नीस सौ बानवे ही अमेरिका शिफ्ट हो गए थे और रिपब्लिकन पार्टी की स्टेट सेंट्रल कमेटी वर्जीनिया के मेंबर हैं। इनका कहना है कि यह मेरे देशभक्ति के जज्बे व भारतीय झंडे के लिए प्रेम की वजह से था। मतलब मुझे इतना ज़्यादा देशभक्ति का जज्बा है और भारतीय झंडे से इतना प्रेम है कि मैं उसे लेकर भी राइट्स में, दंगों में चला गया। मेरा मकसद इसको बदनाम करने का बिल्कुल भी नहीं था। यह सिर्फ भारतीय अमेरिकी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट कर रहा था। अब इसको लेकर हमारे देश में भी वाद विवाद, तर्क वितर्क, आरोप प्रत्यारोप लगने शुरू हो गए हैं। वहीं अभी तक भारतीय सरकार या भारतीय दूतावास यानी कि इंडियन एम्बेसी ऑफ अमेरिका ने इस पर कोई भी टिप्पणी नहीं की है और ना कोई अपनी प्रतिक्रिया अभी तक दी है। आशा करते हैं कि आगे हतोत्साहित विंसेंट जी इस तरह भारतीय झंडे को नहीं फहराएंगे और देश व देश के लोगों को अपने सो कॉल्ड पैट्रियोटिक फर्वर यानी कि देशभक्ति के जज्बे से नीचा व समस्या में नहीं डालेंगे। दोस्तों, वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है और काम पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और यह इन्फॉर्मेशन और लोगों में भी अगर आप भेजना चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। धन्यवाद।